नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Total Gyan में। दोस्तों, आचार्य chanakya कहते हैं कि श्रावण मास में आप भूलकर भी ये चीज ना खाएं, नहीं तो गरीबी आपका द्वार नहीं छोड़ेगी। दोस्तों, हिंदू धर्म में सावन माह का विशेष महत्व है। सावन का महीना भगवान शिव को अति प्रिय है। हिंदू पंचांग के अनुसार इस साल सावन 14 जुलाई से शुरू हो रहा है और 12 अगस्त तक रहेगा। इस पूरे महीने में हिंदू विधि विधान के तहत पूजा अर्चनाएं की जाती है, अलग-अलग अनुष्ठान किए जाते हैं ताकि आपकी मनोकामनाएं पूरी हो सके। महान विद्वान और आचार्य chanakya ज्योतिष और वास्तु अनुरूप कहते हैं कि सावन के महीने में आप लहसुन और प्याज का सेवन भूलकर भी ना करें। हिंदू धर्म शास्त्रों में लहसुन और प्याज को अशुभ माना गया है। कहते हैं कि विधि विधान में लहसुन और प्याज का कोई महत्व नहीं है। अगर कोई भक्त लहसुन और प्याज का सेवन कर लेता है तो उसके ऊपर नकारात्मकता आना शुरू हो जाती है। तो दोस्तों, अगर आप भगवान शिव को खुश करना चाहते हैं तो आप सावन के महीने में अनुष्ठान अवश्य करें। भगवान शिव के भक्त सावन के महीने में पूरी श्रद्धा से भक्ति करके भोलेनाथ की आराधना करें और भगवान भोलेनाथ अपने भक्तों की सारी मनोकामनाएं पूरी करेंगे। सावन का महीना कुंवारी लड़कियों के लिए काफी खास होता है। माना जाता है कि कुंवारी लड़की सावन का महीने में सोमवार का व्रत रखकर मनचाहा वर की प्राप्ति कर सकती है। सावन का महीना सबसे खास महीना होता है, इसलिए सावन के महीने में आप कुछ ऐसी गलतियां हैं जिन्हें आपको भूलकर भी नहीं करना चाहिए। इन गलतियों में आप सबसे पहले तो अपने मुंह से गंदी वाणी ना बोलें, किसी को गाली गलौज ना करें और गाय को खास करके कभी भी ना मारें।
सावन के महीने में गाय को अगर आप किसी लाठी डंडे से मार देते हैं या किसी विधवा को गाली निकाल देते हैं तो ये आपके लिए सबसे बड़ी भूल होगी। तो दोस्तों, आप ऐसी गलतियां ना करें और सावन के महीने में प्याज और लहसुन का सेवन भी आप ना करें। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, हमारे यूट्यूब चैनल टोटल ज्ञान को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें।